Hello everyone, welcome to feedback academy. I am PV Sharma and इस वीडियो में हम लोग current affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज डिस्कस करेंगे। जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं आज के, ये वीडियो है जिसमें आपको सारे मिलेंगे। प्लस हम लोग तरीके देखेंगे कि कैसे हम लोग पिक्चर्स के थ्रू एक क्वेश्चन को याद कर सकते हैं, कैसे वो ज़्यादा इफेक्टिव है रादर देन एक स्टेटमेंट पढ़ने से, कैसे हम लोग उस क्वेश्चन को जिससे हमने पिक्चर से याद करा है उसको एग्जाम में अच्छी तरह रिकॉल कर सकते हैं। प्लस मैं आपको लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब नोटिफिकेशंस के बारे में बताऊंगा। लाइक फॉर एग्जांपल SSC में अभी 1500 से ज़्यादा वैकेंसीज आई हैं, वो कौन सी पोस्ट के लिए आई हैं, कैसे अप्लाई करना है, कहाँ आपको उसका नोटिफिकेशन मिलेगा, ये सब कुछ इस वीडियो में आपको मिलेगा। सो, तीन वीडियो का कंटेंट आपको एक वीडियो में मिलेगा एंड हम लोग कोशिश करेंगे कि आपके लिए अच्छा से अच्छा कंटेंट हमारे चैनल पे बनाते रहें। सो, चलिए फिर इसी के साथ आज की पढ़ाई शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which medicine is now a part of COVID nineteen therapy new health protocol. कौन सी मेडिसिन अब कोविड नाइन्टीन के जो नया हेल्थ प्रोटोकॉल निकाला गया है उसका पार्ट बनेगी? सो, उसका पार्ट बनेगी रेमडेसिविर। पहले रिकमेंडेशन जो दी गई थी जिसमें कि नाम था हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन का, वो अब रिमूव कर दी गई है एंड उसकी जगह रेमडेसिविर को दे दी गई है सीवियर कंडीशंस में जितने भी पेशेंट्स हैं उनको देने के लिए। कोविड नाइन्टीन के केसेस के बारे में जो हमको नेशनल लेवल पे डेली बताते हैं वो आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देख सकते हैं। इनका नाम है लव कुमार, मिस्टर लव कुमार, और ये जॉइंट सेक्रेटरी हैं हेल्थ मिनिस्ट्री के। अब आपको क्या करना है कि आपको मुझे बताना है कि हमारे हेल्थ मिनिस्टर कौन है, यूनियन हेल्थ मिनिस्टर, एंड जो आपका आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। कल का जो आंसर था उसका सही आंसर दिया था शशांक अग्रवाल ने। हमने आपसे पूछा था कि कौन सी ऐसी कंस्ट्रक्शन कंपनी है जो कि पूरी डिजिटल हो चुकी है, उसका सही आंसर था NHAI, National Highway Authority of India, and Shashank Agarwal ने उसका सही आंसर दिया था। सो, ऐसे ही अगर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखेंगे एंड अगर आपका आंसर सही होगा, चाहे कितने भी लोग हों, हम सबका आंसर शोकेस करेंगे ताकि और लोग भी आपसे सीख सकें और लोग भी आपसे मोटिवेट हो सकें। सो, अपना आंसर कमेंट बॉक्स में लिखना ना भूलें। सेकंड क्वेश्चन की बात करें, so who won the Sharjah online international chess championship. एक ऑनलाइन इंटरनेशनल चेस चैंपियनशिप हुई है शारजा में, सो वो कौन जीते हैं? वो जीतते हैं Shakhriyar Mamedyarov, right, option number four. And second first runner up कौन आए हैं या फिर सेकंड कौन आए हैं? वो आए हैं हरि कृष्णा पेंटाला जो कि हैं इंडिया के। ओके, सो ये जो फर्स्ट आए हैं शक्रियार जी, ये कहाँ से हैं, ये कहाँ के बिलोंग करते हैं? ये बिलोंग करते हैं अजरबैजान के। एंड ये कुछ एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन है जो आप याद कर सकते हैं। हम लोग पीडीएफ जितनी भी है सारी की सारी हमारे टेलीग्राम ग्रुप पे अपलोड कर देते हैं, तो आप वहां से पीडीएफ हमारी डाउनलोड कर सकते हैं, हमारी सारी पीपीटीज की और सारी जितनी भी हमारी वीडियोस हैं। ओके, ये है मिस्टर शक्रियार मामेदयारोव, ओके, जिनकी फोटो आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं।
थर्ड क्वेश्चन है, एक न्यू फिश, एक न्यू मछली की स्पीशीज पाई गई है कौन सी स्टेट में इंडिया की? सो वो स्टेट है Arunachal Pradesh, right, option number 3। So इसका नाम, इसका नाम तो पढ़ते पढ़ते शाम हो जाएगी, चलो ट्राई करते हैं। इसका नाम क्या है? इसका नाम है शिजोथोरैक्स। शिजोथोरैक्स नाम है इनका। इस जो न्यू स्पीशीज़ है इसका नाम शिजोथोरैक्स है। एंड पाँच छः बार बोलोगे तो आपको भी याद हो जाएगा, एंड इतनी मेहनत से जब याद करोगे तो एग्जाम में याद हो ही जाएगा कि जो नाम बोला नहीं जा रहा है सो वही आंसर है सही। सो बेसिकली ये जो नई स्पीशीज़ है ये किन्होंने डिस्कवर करी थी? ये केशव कुमार झा जी ने डिस्कवर करी थी। एंड ये शिजोथोरैक्स जो जीनस होता है इसको बिलोंग करती है। बेसिकली ये सीकू और सीरम रिवर में पाई जाती है एंड इसलिए इसका नाम जो है सीकू साइरूमेनेसिस भी रखा गया है, राइट। अब क्योंकि अरुणाचल प्रदेश के बारे में बात हो रही है सो वहाँ के चीफ मिनिस्टर और गवर्नर के बारे में भी बात कर लेते हैं। चीफ मिनिस्टर है वहाँ के पेमा खांडू जो आपकी स्क्रीन पे राइट हैंड साइड पे हैं, एंड गवर्नर है वहाँ के बी डी मिश्रा जो आपकी स्क्रीन पे लेफ्ट हैंड साइड पे हैं। सो इस क्वेश्चन में हमने दो तीन चीज़ें सीखी। सबसे पहले तो न्यू स्पीशीज़ का नाम सीखा जो कि बहुत ही टफ है बोलने में एंड याद करने में। सो इसी के तरीके से आप जब भी एग्जाम में कोई ऑप्शन आएगा जिसको आप बोल नहीं पा रहे होगे तो वही सही ऑप्शन होगा, राइट। एंड किन्होंने ये डिस्कवर करी थी? वो केशव कुमार झा जी ने डिस्कवर करी थी। प्लस हमने चीफ मिनिस्टर और गवर्नर के बारे में भी जान लिया अरुणाचल प्रदेश के। मेरी सजेशन आपको ये रहेगी कि जितने भी चीफ मिनिस्टर्स और गवर्नर बता रहा हूँ मैं, इसकी एक कॉपी में ना लिखते रहो ताकि आपको याद रहे, क्योंकि हर वीडियो में हम लोग जिस भी स्टेट से रिलेटेड Questions होते हैं उसके गवर्नर और चीफ मिनिस्टर के बारे में तो बताते ही हैं। ओके, क्वेश्चन नंबर 4 की बात करें so which state becomes the top state to provide employment under MNREGA. MNREGA एक जो स्कीम है जो कि Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme है, इसके तहत कौन सी स्टेट ने टॉप करा है एम्प्लॉयमेंट देने में? वो स्टेट है उत्तर प्रदेश, जिसका मैप में आप लोकेशन देख भी सकते हैं। अब उत्तर प्रदेश के जो सीएम है एंड गवर्नर हैं वो कौन है? योगी आदित्यनाथ वहाँ के सीएम हैं एंड आनंदी पटेल वहाँ की गवर्नर हैं। ओके, सो इस स्कीम के तहत क्या होता है कि जो जितने भी वर्कर्स होते हैं उनको डेफिनेट अमाउंट ऑफ डेज के लिए काम दिया जाता है एंड डायरेक्ट मनी ट्रांसफर होता है उनके अकाउंट में। ओके, क्वेश्चन नंबर 5 है which state government launches Karm Bhoomi a job portal to help IT professionals. अभी क्या हुआ है, कोविड नाइन्टीन की वजह से, लॉकडाउन की वजह से वेस्ट बंगाल में जितने भी लोग आईटी प्रोफेशनल्स वापस आए हैं अपनी स्टेट में और जिन्होंने अपनी जॉब लूज करी है, सो उनके लिए एक आईटी प्लेटफॉर्म खोला गया है जिसका नाम है कर्मभूमि, राइट। वेस्ट बंगाल की सरकार ने खोला है एंड इसके तहत वो लोग जॉब फाइंड कर सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट आईटी कंपनीज जो कि वेस्ट बंगाल में है, जिसका यूआरएल अगर मैं आपको बताऊं तो वो है Karm Bhoomi N L T R dot O R G. Okay, chief minister कौन है वेस्ट बंगाल की? वो है ममता बनर्जी। एंड गवर्नर कौन है वेस्ट बंगाल के? वो है जगदीप धनखड़, राइट। ये आप देख सकते हैं ममता बनर्जी हैं जो सबको चुप कराती रहती हैं, यहाँ पे भी चुप करा रही हैं। एंड ये है मिस्टर जगदीप।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पे जाने से पहले हम लोग थोड़े रिक्रूटमेंट्स के बारे में बात कर लेते हैं कि staff selection commission that is SSC में अभी 1500 से ज़्यादा वैकेंसीज आई हैं। किसकी पोस्ट की? वो है sub-inspector की। नोटिफिकेशन का लिंक है वो हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ऑलरेडी अवेलेबल है, वहाँ पे जाके आप ये नोटिफिकेशन देख सकते हैं। प्लस अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो आप टेलीग्राम ग्रुप से हमारे पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। ऐसे ही एजुकेशन डिपार्टमेंट जो कि मेडिकल आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट का है, मेडिकल डिपार्टमेंट है आंध्र प्रदेश गवर्नमेंट में, वहाँ पे असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसीज निकली है विजयवाड़ा में। ये भी काफ़ी वैकेंसीज हैं, साढ़े सात सौ के ऊपर वैकेंसीज हैं इसमें, तो इसमें भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Plus health recruitment board Kolkata W B H R B, इसमें मेडिकल ऑफिसर्स की वैकेंसीज निकली है। बिकॉज कि हम लोगों का इतना अच्छा मेडिकल इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है पूरे देश का, इसलिए आजकल मेडिकल ऑफिसर्स की और मेडिकल स्टाफ की वैकेंसीज काफ़ी निकल रही हैं। सो, अगर उस बैकग्राउंड से कोई है वो बहुत सारी जॉब्स के लिए अप्लाई कर सकता है। ओके, जितने भी लिंक्स मैंने आपको बताए, जितने भी रिक्रूटमेंट्स बताए, उन सब का जो लिंक है हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप डायरेक्टली वहाँ से जाके उनको एक्सेस कर सकते हैं। किसी भी साइट पे जाने की ज़रूरत नहीं है, अपना टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं है। प्लस आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। कोई भी आपकी शिकायत हो, कोई भी आपकी परेशानी हो जो कि स्टडीज़ से रिलेटेड या स्टडीज़ से रिलेटेड नहीं भी हो सकती है, वो हम लोग डायरेक्टली और पर्सनली सॉल्व करते हैं। सबका हैंडल है feedback academy official. Question number six है राजा प्रभा फेस्टिवल हम लोग कौन सी स्टेट में मनाते हैं? सो, ये हम लोग मनाते हैं उड़ीसा में। सो बेसिकली ये तीन दिन का फेस्टिवल होता है एंड इसके बारे में अगर आपको ज़्यादा डिटेल्स जाननी है तो हमारी पीडीएफ है जिसमें हमने अच्छे से एक्सप्लेन कर रखा है ये दोनों पॉइंट्स। ओके, ये आप देख सकते हैं। प्लस अगर उड़ीसा की बात करें तो वहाँ के जो चीफ मिनिस्टर हैं वो है नवीन पटनायक जो कि राइट साइड पे हैं, एंड गवर्नर हैं वो है गणेशी लाल जी। पिछले तीन चार वीडियोस में लगातार हम लोग बता रहे हैं कि गवर्नर गणेशी लाल हैं, गवर्नर गणेशी लाल हैं। अब नेक्स्ट किसी भी वीडियो में मैं आपसे पूछ लूँगा कि उड़ीसा के गवर्नर कौन है, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि कॉपी बना लो और जितने भी चीफ मिनिस्टर और गवर्नर्स हैं उन सबको एक जगह लिखते रहो। नेक्स्ट क्वेश्चन है world day to combat desertification and drought हम लोग कब मनाते हैं? सो ये बेसिकली हम लोग मनाते हैं सत्रह जून को। सो डेजर्टिफिकेशन क्या होता है? डेजर्टिफिकेशन होता है जब ज़मीन बंजर हो जाती है, जो उपजाऊ ज़मीन होती है सूखे की वजह से या किसी भी रीज़न की वजह से जब वो बंजर हो जाती है तो उसको बोलते हैं डेजर्टिफिकेशन। तो इसके बारे में अवेयरनेस फैलाने के लिए कि हम लोग एज अ सिटीज़न छोटे छोटे एफर्ट्स क्या करें कि डेजर्टिफिकेशन ना हो, ड्राउट, सूखे पे तो देखो सूखे पे हमारा कंट्रोल नहीं है, मगर ज़मीन को बंजर करने में भी हम लोगों का बहुत बड़ा रोल है। बिकॉज हम लोग क्या करते हैं कि आधुनिकीकरण करने के लिए हम लोग पूरे पूरे जंगल काट देते हैं, गवर्नमेंट्स को पूरे पूरे जंगल काटने की परमिशंस दे सकते हैं, एकदम से अपनी वॉइस रेज नहीं करते हैं, राइट। सो उन सब के लिए अवेयरनेस फैलाने के लिए ये दिन मनाया गया है। इस साल की जो थीम है वो क्या है? फूड फीड फाइबर। ये बेसिकली थीम है, आपको सिर्फ इतना याद रखना है, बाकी तो उसका सब टाइटल है।
ओके, सो 1994 में यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली ने डिक्लेयर करा था कि हम लोग 17 जून को world day to combat desertification and drought मनाएंगे, राइट। हम लोग क्योंकि ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड है, so union minister of environment India के कौन है, वो हैं प्रकाश जावड़ेकर, राइट, जिनकी फोटो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। एंड क्योंकि यूनाइटेड नेशंस ने बताया था, सो इसलिए आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए कि यूनाइटेड नेशन के गवर्नर जनरल कौन है। सो दो क्वेश्चन मैंने आपसे पूछे हैं इस वीडियो में, आपको बताने हैं और दोनों क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए। ओके, क्वेश्चन नंबर एट्थ के बारे में बात करें तो स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री उन्होंने सेटअप करा है Khelo India state centre of excellence. ये कितनी स्टेट्स में उन्होंने सेटअप करा है? ये इन्होंने सेटअप करा है आठ स्टेट्स में। और वो स्टेट्स कौन कौन सी है? अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, केरला, तेलंगाना, नागालैंड, कर्नाटका और उड़ीसा। सो बेसिकली इंडिया के ओलंपिक्स में कितने बुरे हाल होते हैं हम सबको पता है। सो, उसको इम्प्रूव करने के लिए, एथलेटिक्स और खेल को इम्प्रूव करने के लिए Khelo India state centre of excellence बनाए जा रहे हैं डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में, जिससे कि जो हमारा खेलों का स्तर है वो थोड़ा सा बढ़ सके। अब union minister of youth affairs and sports कौन है या फिर स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री के मिनिस्टर कौन है? वो है किरण रिजिजू, जो आप अपनी स्क्रीन पे देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो कौन सी मिनिस्ट्री ने लॉन्च करा है एक जर्मी बैन नाम का रोबोट? सो वो लॉन्च करा है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने, जो कि ऑप्शन वन है, राइट। सो बेसिकली ये क्या करेगा, जितने भी आपके आइसोलेशन वार्ड्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं या फिर क्वारंटीन सेंटर्स है, वहां पे सैनिटाइज करेगा इन सब जगहों को, जिससे कि जो कोरोना वायरस है या उससे रिलेटेड कोई भी अदर माइक्रोब्स हैं वो मर जाएं। अब इसको डेवलप किसने करा है? इसको डेवलप करा है Atal incubation centre and association of lady entrepreneurs of India, A L E A P, ALEAP, okay, and women entrepreneurs that is V hub. So तीन एसोसिएशंस ने लॉन्च करा है ये, एक तो अटल इंक्यूबेशन सेंटर, एक हो गया ए लीप एंड एक हो गया वी हब। ओके, तीन ऑर्गेनाइजेशंस का नाम आपको याद रखना है। प्लस आपको याद रखना है कि जर्मी बैन जो रोबोट है वो किसने लॉन्च करा है? वो लॉन्च करा है मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स ने। एंड उनके जो minister of state of home affairs हैं जिन्होंने इसको लॉन्च करा है वो कौन है? वो है जी Kishan Reddy. Okay, last question के बारे में बात करें, किसने लॉन्च करा है feedback call centres on public grievances? So वो लॉन्च करा है जितेंद्र सिंह जी ने। जितेंद्र सिंह जी कौन है? जितेंद्र सिंह जी हैं union minister of state of personnel, public grievances and pensions. So basically जितने भी लोगों के ग्रीवेंसेस होंगी, उनकी शिकायतें होंगी कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड बेसिकली, सो वो इस पोर्टल पे जाके, इन सेंटर्स पे जाके, इन फीडबैक सेंटर्स पे जाके सॉल्व कर सकते हैं। एंड इन्होंने जो मिनिस्टर हैं जितेंद्र सिंह, इन्होंने चार लोगों की शिकायतें सॉल्व भी करी हैं। अब वो तो सबको पता है कि वो सेटअप होगा पहले से, मगर इन्होंने बताया है कि कैसे कैसे प्रोसीजर है एंड कैसे कैसे हम लोग कर सकते हैं। इसको किसने बनाया है? इसको बनाया है बी एस एन एल और डी ए आर पी जी ने।
ओके, और ये जो सेंटर्स है, जितने भी सेंटर्स हैं वो चौदह लैंग्वेजेस में बनाए जाएंगे, राइट। ये जितेंद्र सिंह जी की फोटो है जो आप अपनी स्क्रीन पे नीचे देख सकते हैं। सो, ये जितने भी Questions थे ये बहुत इंपॉर्टेंट है आज के लिए। जो दो Questions मैंने आपसे पूछे हैं उनके बारे में आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। कोई भी आपका सजेशन हो, कोई भी आपकी क्वेरी हो, वो आप हमें बता सकते हैं, उस पर भी हम लोग वीडियो बना सकते हैं, राइट। एंड एक हमारी रिवीजन वीडियो भी होती है जो अब हम लोग पाँच बजे लाते हैं। जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको अभी डिटेल में समझाए वो हम लोग रिवाइज कराते हैं। सिर्फ क्वेश्चन होगा, पाँच सेकंड का टाइमर एंड उसके लिए फिर आपको आंसर करना होगा अपने कमेंट बॉक्स में लिख के। तो इससे क्या होगा कि दस से पंद्रह मिनट में अगर आप एक दिन में अपना देंगे तो आपका एक subject that is current affairs जो कि हर एग्जाम में इंपॉर्टेंट है वो आपका कवर अप हो जाएगा एंड तैयार हो जाएगा। सो, आपको ये वीडियो कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताइए एंड हम लोग आपसे शाम को मिलते हैं एंड डिटेल वीडियो के लिए कल मिलते हैं। Thank you very much.